Hey guys, it's Preeti and आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ Student Point and today I have a very good news for all first and second year students. जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये notification University of delhi की तरफ से पब्लिश की गई है ऑन फोर्थ जून 2020, मीन्स आज ही पब्लिश हुई है नोटिफिकेशन। सो, ये नोटिफिकेशन सभी अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट के प्रमोशन से रिलेटेड है, चाहे वो NCWEB से हो या SOL से, सभी के प्रमोशन की बात की गई है एंड कुछ गाइडलाइंस दी गई है इस नोटिफिकेशन के अंदर। सो, आइए हम एक एक करके इन गाइडलाइंस के बारे में जानते हैं। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं, बट इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए for the latest update. And ये नोटिफिकेशन हमने हमारे Telegram चैनल पे भी शेयर कर दिया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जाके कलेक्ट कर सकते हो, राइट। सो इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग University of delhi के जितने भी इंटरमीडिएट सेमेस्टर, टर्म या ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनके एग्ज़ाम नहीं होंगे, मींस उनके exam cancel हो चुके हैं। बट University of delhi की तरफ से कुछ गाइडलाइंस दी गई है जिसको फॉलो करना मैंडेटरी होगा फर्स्ट एंड 2nd year के स्टूडेंट्स के लिए। सो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको सारी बातें समझ में आ जाए एंड आपको कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। सो, देखिए यहाँ क्लियरली लिखा है कि ये गाइडलाइंस इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के लिए है for all under graduate and post graduate students, चाहे वो रेगुलर से हो या SOL या NCWEB या किसी भी स्ट्रीम से हो, चाहे वो नॉन कॉलेज से ही हो, सभी फर्स्ट एंड 2nd year के स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल होगा ये, ठीक है। सो, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ मेंशन है कि इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स प्रमोशन में 50% उनके internal assessment एंड 50% उनके प्रीवियस एकेडमिक रिकॉर्ड के बिहाफ पे प्रमोट किया जाएगा उन्हें। ये रेगुलर वाले स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल, एप्लीकेबल होगा। एंड जो स्टूडेंट्स प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे किसी भी रीज़न की वजह से, या उनका कोई प्रीवियस एग्ज़ाम रिकॉर्ड नहीं है, तो उनका प्रमोशन प्रॉपर 100% असाइनमेंट के बेस पे ही होगा। अब बात करते हैं school of open learning and NCWEB के स्टूडेंट्स की। सो फर्स्ट गाइडलाइन के अकॉर्डिंग जितने भी अंडर ग्रेजुएट 2nd year के स्टूडेंट्स हैं and post graduate 1st year के स्टूडेंट्स हैं, मीन्स सेकेंड सेमेस्टर में हैं, उनका प्रमोशन 50% previous academic record and 50% internal assessment के बेस पे होगा। बट जो एक्स स्टूडेंट है उनके एग्ज़ाम डेट शीट के अकॉर्डिंग ही कंडक्ट करवाए जाएंगे, मींस एक्स स्टूडेंट को एग्ज़ाम देना मैंडेटरी होगा open book examination की जो डेट शीट आई है उस डेट शीट के बिहाफ पे। एक्स स्टूडेंट्स मीन्स ऐसे स्टूडेंट्स जो ऑलरेडी पास आउट हैं या फिर जिन्होंने इम्प्रूवमेंट फिल किया हुआ है। बट जो University of delhi के एक्स स्टूडेंट हैं उनको एग्ज़ाम देना होगा according to the date sheet of open book examination.
इस पे मैंने एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहें तो वहाँ से जाके देख सकते हैं। सेकंड है कि इन सभी स्टूडेंट्स को अपने अपने असाइनमेंट्स सबमिट करने होंगे एंड कब सबमिट करना होगा ये S O L and N C web decide करके आपको नोटिफाई कर देगी, ठीक है। आप S O L and N C web की वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं, आपको प्रॉपर शेड्यूल, कैलेंडर, गाइडलाइंस सभी चीज़ें आपको वेबसाइट पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा S O L and N C web के थ्रू, राइट। एंड आप चाहे तो Hindi and English both language में अपने असाइनमेंट सबमिट करवा सकते हैं। सो, ये आपके लिए इजी रहेगा, आप जिसमें कंफर्टेबल हो उस लैंग्वेज में अपना असाइनमेंट सबमिट करवा दीजिएगा, राइट। एंड आपको अपना असाइनमेंट कौन से पोर्टल पे सबमिट करवाना है ये आपको S O L and N C web के थ्रू नोटिफाई कर दिया जाएगा जब भी असाइनमेंट सबमिट करवाना होगा उससे कुछ दिन पहले, ठीक है। एंड आपको अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करवाने के लिए एक प्रॉपर टाइम पीरियड दिया जाएगा, लाइक दो दिन, चार दिन, एक हफ्ता, ठीक है। तो इस टाइम पीरियड को आपको ध्यान में रखते हुए फॉलो करना होगा आपको इस टाइम पीरियड को, ठीक है। एंड इसको ध्यान में रखते हुए आपको अपने असाइनमेंट सबमिट करवाने होंगे। सेवेंथ है कि अगर कोई स्टूडेंट्स किसी भी जेन्युइन रीज़न की वजह से अपने असाइनमेंट सबमिट नहीं करवा पाते हैं तो उनको एक और मौका दिया जाएगा, अगस्त में उनको मौका मिलेगा अपने असाइनमेंट्स को अगेन सबमिट करवाने के लिए। नेक्स्ट है कि जो स्टूडेंट्स अपने प्रीवियस ईयर के या फिर इस ईयर के एग्ज़ाम को क्लियर नहीं कर पाते हैं, ठीक है, या नहीं कर पाए थे, ऐसे स्टूडेंट्स को इस एकेडमिक ईयर में अलाउड कर दिया जाएगा। बट नेक्स्ट टाइम जब भी एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा उसे क्लियर करना उनके लिए मैंडेटरी रहेगा। And all these students shall be allowed to improve their grades. Means जो अगला आने वाला साल होगा उसमें ऐसे स्टूडेंट्स को अपने ग्रेड्स को इम्प्रूव करने के लिए एक और मौका दिया जाएगा, ठीक है। ये गाइडलाइंस बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, सो वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको सब समझ में आए एंड आपको कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े, ठीक है। एंड सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि जितने भी फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर के एक्स स्टूडेंट्स हैं उन्हें open book examination को उन्हें open book examination के डेट शीट के अकॉर्डिंग एग्ज़ाम देना होगा। ये आपको इस नोट में बताया गया एंड पीछे भी मैंने ये आपको बताया था। And now we are talking about the S O L first year students जो C B C S means choice based credit system means semester scheme के अंडर आते हैं, ठीक है। सो, ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने ना तो फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम्स दिए हैं ना ही सेकंड सेमेस्टर के एग्जाम दिए हैं अभी तक, तो उनका जो प्रमोशन है वो हंड्रेड परसेंट असाइनमेंट के बेस्ड पे ही होगा, ठीक है। दोनों सेमेस्टर के अलग अलग असाइनमेंट सबमिट करवाने होंगे उनको। एंड जो भी सब्जेक्ट्स है स्टूडेंट्स के पास, तो हर एक अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग असाइनमेंट उन्हें सबमिट करवाने होंगे अलग अलग सेमेस्टर के बेस्ड पे, ठीक है। एस ओ एल के थ्रू आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा कि कैसे और कब आपको आपके असाइनमेंट सबमिट करवाने हैं। नेक्स्ट है कि दोनों सेमेस्टर के रिजल्ट अलग अलग आएंगे एंड C B C S.
के रूल्स के बिहाफ पे ही रिजल्ट आएगा एंड आपको प्रमोट किया जाएगा। एंड लास्ट है कि अगर कोई स्टूडेंट असाइनमेंट के बेस पे भी फेल हो जाता है तो नेक्स्ट टाइम जब ही भी एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाए जाएंगे उस टाइम आपको अगेन मौका दिया जाएगा अपने एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए। एग्ज़ाम के दो पैटर्न होंगे, ऑड और इवन, ठीक है। दो सेमेस्टर बेस पे एग्ज़ाम होता है, ऑड एंड इवन। मींस अगर कोई फर्स्ट सेमेस्टर में फेल हुआ है तो उसका जो एग्ज़ाम होगा वो जनवरी 2020 में कंडक्ट करवाया जाएगा थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के साथ। एंड अगर कोई सेकेंड सेमेस्टर में फेल होता है तो उनका जो एग्ज़ाम होगा वो मई और जून में, अ, एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। सो ये थी आज की हमारी वीडियो। आई होप आपको सब समझ में आया होगा, कुछ इंटरेस्टिंग जानने को मिला होगा। बट स्टिल अगर किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है या कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में या Telegram पे मेरे से पूछ सकते हैं। So thanks for watching this and best of luck all.